अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का स्वागत है इस नई वीडियो में जिसमें हम डिस्कस करेंगे जो फायरमैन और कांस्टेबल के लिए वैकेंसीज आई है सी आई सी I S F के लिए, यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए। इसका फर्स्ट डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, एज क्या रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, to, total number of vacancies कितनी है, अप्लाई कहाँ से आप करोगे, सारा कुछ हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और हमारी चैनल या अगर आप फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करना और साथ साथ में हमारा व्हाट्सअप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना। जो भी जॉब नोटिफिकेशन हमारे पास आती है हम अपने ग्रुप में शेयर करते हैं। तो चलो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस नोटिफिकेशन में हम पहले डेट्स की बात करेंगे। थर्टी फर्स्ट यानी आज से इसका पोर्टल ओपन हुआ है और लास्ट डेट इसका जो है thirty nine two thousand twenty four यानी थर्टी सितंबर इसका लास्ट डेट रहने वाला है। मेल्स के लिए यानी मेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो पे पे जो इसका रहने वाला है लेवल थ्री पे इसका रहने वाला है, यानी ट्वेंटी वन थाउजेंड से लेके सेवेंटी थाउजेंड तक इसकी सैलरी रहने वाली है। सेंट्रल पोस्ट है ये। आ, यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले डिस्कस करेंगे। स्टार्टिंग डेट जो मैंने पहले ही बोला थर्टी फर्स्ट यानी आज से, और लास्ट डेट जो है वो है थर्टी सितंबर। और सिलेक्शन पैटर्न जो इसका रहने वाला है, पहले फिजिकल टेस्ट होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद सीबीटी। होता उल्टा है लेकिन इसका आ, आ, पहले फिजिकल होता है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर एग्ज़ाम होता है। जो अक्सर होता है पहले होता है एग्ज़ाम, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, या फिर होता है फिजिकल। लेकिन इसका पहले फिजिकल है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर सीबीटी। और क्वालिफिकेशन इसके लिए जो रहने वाली है twelfth pass in science stream, यानी आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी होनी चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। एज जो इसकी रहने वाली है एटीन टू ट्वेंटी थ्री, अगर आप इस एज में फॉल करते हो, ट्वेल्थ पास किया है, साइंस स्ट्रीम है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। टोटल जो वैकेंसीज है वो है अलेवन हंड्रेड थर्टी वैकेंसीज हैं। फिजिकल टेस्ट के लिए क्या कुछ इसमें है, पहले आपको पाँच किलोमीटर रनिंग करनी है ट्वेंटी फोर मिनट्स में, और उसके बाद आपका फिजिकल चेकअप होगा जिसमें हाइट वन सेवेंटी सेंटीमीटर और चेस्ट एटी टू एटी फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए। और रिलैक्सेशन दी हुई है इन एरियाज़ के लिए जो आप नीचे देख सकते हो। कश्मीर वैली के लिए भी रिलैक्सेशन है, हाइट 165 सेंटीमीटर और चेस्ट 78 टू टू 83 सेंटीमीटर होना चाहिए। यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के देखेंगे। आप आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होनी चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ के, टेंथ और ट्वेल्थ के, टेंथ और ट्वेल्थ के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। अगर आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है या आपने मार्क्स गलत चढ़ाए हैं तो आपका फॉर्म कैंसिल हो सकता है। तो आप नीचे देखेंगे हम रिटन एग्जामिनेशन जो ओ एम आर बेस्ड होगा, इसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन टोटल मिलेंगे, एक क्वेश्चन ईच मार्क्स का होगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे पहले जर्नल जर्नल और रीजनिंग के लिए आपको 25 मार्क्स और जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस के लिए 25 और एलिमेंट्री मैथ्स के लिए 25, हिंदी या इंग्लिश ये ऑप्शनल है, जो आप चूज़ करोगे वही पेपर आपको देना है, तो उसके लिए 25। टोटल 100 मार्क्स हैं और जो ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम होगा वो होगा 2 घंटे यानी 120 मिनट्स और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है। अब मैथ का जो सिलेबस है क्या रहने वाला है, परसेंटेज, एवरेज, नंबर सिस्टम, जो सिंपली आप देख सकते हो, हर किसी को ये चीज़ें आती हैं, टेंथ बेस पे क्वेश्चन आ जाते हैं वहाँ पे, ये आप पढ़ के जा सकते हो। अब रीजनिंग का ये सिलेबस आप देख सकते हो स्क्रीन पे, odd one out, series, direction, blood relations, statement and assumptions, cubes and dices, ये रहने वाला है। और इंग्लिश का ये सिलेबस इसमें रहने वाला है, fill in the blanks, sentence, error detection, synonyms, spelling errors, idioms, phrases. तो ये इन्फॉर्मेशन थी इस वीडियो में। आप सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप अप्लाई कैसे करोगे, आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हो, वहाँ और फर्दर डिटेल्स भी आप ले सकते हो और अप्लाई भी वहीं से आप कर सकते हो। तो ये इन्फॉर्मेशन थी इस वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।